आपको काफ़ी अच्छी तरह से और अलग तरीके से बताते हैं कि याद का विलोम शब्द क्या होता है। और आज के इस वीडियो के अंदर आपको याद के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप याद के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनें कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम याद के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि याद का विलोम शब्द भूल होता है, यानी दोस्तों याद का विलोम शब्द भूल होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि याद का विलोम शब्द भूल होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि याद का अर्थ क्या है और भूल का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि याद का अर्थ क्या होता है। दोस्तों याद का हिंदी में अर्थ होता है स्मरण या स्मृति, यानी जो आपको स्मरण होता है वह आपको याद है। और वहीं पर अगर हम भूल के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों भूल का हिंदी में अर्थ होता है भूलने का भाव, यानी जो कुछ भूला दिया जाता है वह भूल होती है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि याद का अर्थ क्या है और भूल का अर्थ क्या है, तो आप अब यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि yaad ka vilom Shabd क्या होता है। तो आइए दोस्तों अपने एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि yaad ka vilom Shabd क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार याद का विलोम शब्द भूल होता है, यानी दोस्तों याद का विलोम शब्द भूल होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि याद का विलोम शब्द भूल होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, यानी आपको yaad ka vilom Shabd वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।